तो आज हम आपको बताएंगे जो आज की डेट में सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, ब्लड पतला कैसे करें। सभी लोगों का, ज़्यादातर लोगों का ब्लड बहुत गाढ़ा हो जाता है, उससे हार्ट अटैक की प्रॉब्लम आ सकती है, पैरालिसिस हो सकता है, बीपी बढ़ सकता है, शुगर हो सकता है, मतलब ऐसी बहुत सारी हाथों पैरों में बीमारियां भी हो सकती है, दर्द भी हो सकता है। ऐसी बहुत सारी बीमारियां हैं जो आपको ब्लड गाढ़ा होने से हो सकती हैं। आज हम आपको बताएंगे blood thinner कैसे करें, वो भी नेचुरल तरीके से, बिना एस्प्रिन के। तो इससे पहले हम शुरू करें दोस्तों, आप मेरे चैनल पर अगर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, आने वाली वीडियो आप तक पहुंचे इसलिए आप बेल आइकन का बटन भी दबाएं, अच्छी लगे तो लाइक करें और शेयर करें। मैं आपके लिए इस चैनल पर ऐसी ही रेसिपी जो नेचुरल तरीके से हमारा ट्रीटमेंट करती है, हमारा दवाई का काम करती है, वो मैं आपके लिए लाने वाला हूं। तो आइए शुरू करते हैं। blood thinner कैसे करें, ब्लड थिन कैसे करें, ब्लड पतला कैसे करें।
लेकिन उससे पहले आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, जिसका ज़्यादा गाढ़ा हो रहा हो, जिसको स्वेलिंग वगैरह दर्द ज़्यादा रहता हो, वही 2 महीने तक जा सकता है। नॉर्मल आदमी के लिए जो कभी-कभी दर्द होता हो, कभी-कभी प्रॉब्लम हो, उसके लिए 15-20 दिन या मैक्सिमम 1 महीना ही इसको कंटिन्यू यूज करें, नहीं तो ज़्यादा पतला हो जाएगा तो उसमें भी दिक्कत हो जाएगी।
को 3 चीज़ परमानेंट यूज करनी है और वो 3 चीज़ हैं, एक अदरक, एक लहसुन और एक हल्दी। तो ये आपको तीनों चीज़ यूज करनी है, तीनों चीज़ ही आपको परमानेंट डेली लेनी है। इससे आपका ब्लड थिन हो जाएगा एस्प्रिन की तरह और नेचुरल तरीके से, उससे भी अच्छी तरीके से। और भी साइड इफेक्ट कोई नहीं है तीनों चीज़ का, आपको साइड बेनिफिट जरूर दे सकता है, साइड इफेक्ट नहीं है कोई भी। तो कैसे लेनी है, आप छोटा टुकड़ा अदरक का लें, एक कली लहसुन की लें और छोटा टुकड़ा ही हल्दी का लें। कच्ची हल्दी मिल जाए बढ़िया, नहीं मिले तो साबुत हल्दी ले लें, उसका थोड़ा पाउडर ले लें इतना। और वो तीनों चीज़ आपको परमानेंट यूज करनी है, वो भी खाली पेट आप यूज करें या रात को सोते समय यूज करें। सोते समय उसको लें और सो जाएं। वो आपको ब्लड थिन करेगा, आपका ब्लड थिन करेगा, ब्लड पतला करेगा, बहुत ही अच्छी स्पीड में करेगा और एस्प्रिन से बढ़िया करेगा। तो आपको ये चीज़, आप ये बस 3 चीज़ लेनी है। नेचुरल ब्लड थिन करने का इससे बढ़िया तरीका और कोई नहीं है। तो आज ही आप शुरू करें, आपको ये हार्ट अटैक से भी बचाएगा, आपके कभी भी नसें ब्लॉकेज नहीं होंगी। आपकी जो स्किन है, स्किन आपकी ग्लो रहेगी, उस स्किन पर कोई मतलब कि एलर्जी टाइप में कुछ भी नहीं होगा। आपके सबसे बड़ी चीज़ है कि जब आप इन्हें लोगे, इस चीज़ को लोगे, तीनों चीज़ आप कंटिन्यू लोगे तो ये चीज़ आपको कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं देंगी। तो आप इसे शुरू करें और अपना ब्लड नेचुरल तरीके से पतला करें। जय हिंद।